नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yogendra Sahu Online Classes में। मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट, आपका ट्यूटर दीपक इस प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूं। हमारी ये क्लासें चल रही है ADEO के लिए, पंचायती राज व्यवस्था इसमें सब्जेक्ट है, जिसमें हमने पंचायती राज का पूरा बेस देख लिया है, पंचायती राज व्यवस्था का संवैधानिकरण देख लिया है और पंचायती राज व्यवस्था की बुनियादी इकाई ग्राम सभा के बारे में भी पढ़ लिया है। तो दोस्तों, हमने जब ग्राम सभा के बारे में अध्ययन किया तो हमने ये चीज़ भी पढ़ा कि अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम सभा का प्रावधान अलग होता है, है ना। अनुसूचित क्षेत्रों में जहाँ ट्राइब एरिया है, जहाँ जंगल इलाका है, जहाँ ट्राइब एरिया घोषित है, जहाँ अनुसूचित क्षेत्र के लोग रहते हैं, वहाँ पे ग्राम सभा, ग्राम पंचायत का प्रावधान अलग है। क्यों? क्योंकि वो अनुसूचित क्षेत्र एक कोर जोन है, वो अपनी एक विशिष्ट संस्कृति रखते हैं, वो अपनी एक विशिष्ट सभ्यता रखते हैं जिसको संरक्षित करने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। वहां के नियम कानून और वहां की दिनचर्या, है ना, दैनिक जीवन की शैली अलग है, इसीलिए उनके लिए अलग प्रावधान किया गया है। तो आज हमको अध्ययन करना है अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम सभा। अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम सभा का क्या प्रावधान है? आपको पता है कि अनुसूचित क्षेत्र का प्रावधान अनुच्छेद एक सौ उनतीस है ना, अनुच्छेद एक सौ उनतीस धारा क ख ग घ अंगा और च, ठीक है, इसमें लिखा गया है। तो उसके बारे में देखते हैं क्या है। तो चलिए क्लास चालू करते हैं, ठीक है, देखते थे, है ना। अनुसूचित क्षेत्र के पंचायतों की राज व्यवस्था के, अनुसूचित क्षेत्र के पंचायती राज व्यवस्था के provision of the Panchayat extension and schedule area act उन्नीस सौ छियानवे, जिसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं हम लोग, पेसा, जिसके शॉर्ट में हम लोग क्या बोलते हैं, पेसा लागू है। क्या लागू है? पेसा लागू है, ठीक है। अनुसूचित क्षेत्र में पंचायती राज व्यवस्था में क्या, कौन सा कानून लागू है? पेसा कानून लागू है। Provision of the Panchayat extension to schedule area act उन्नीस सौ छियानवे पेसा लागू है, है ना। ये पूछा जा सकता है कि अनुसूचित क्षेत्र में पंचायती राज व्यवस्था में क्या लागू है? पेसा कानून लागू है, जिसके कारण ही उन लोग का क्या है, काम धाम थोड़ा अलग है। अनुसूचित क्षेत्र के पंचायती राज व्यवस्था के लिए, ठीक है, अनुसूचित क्षेत्र के पंचायती राज व्यवस्था के लिए कौन सा कानून लागू है? पेसा कानून लागू है, ठीक है, इसी के द्वारा इनका काम थोड़ा अलग है। चलिए आगे देखते हैं। छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अध्याय चौदह का, कौन सा अध्याय? चौदह का क्या है? अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायतों के लिए विशिष्ट उपबंध पेसा लागू है, है ना। अब अनुसूचित क्षेत्रों का प्रावधान कौन से अध्याय में है? अध्याय चौदह का।
है ना। धारा कौन सी? एक सौ उनतीस। एक सौ उनतीस के उपखंड क्या है? क, ख, ग, घ, अंगा और च। ठीक है, तो अनुसूचित क्षेत्र में क्या लागू है जी? पेसा लागू है। क्या लागू है? पेसा लागू है। यह पूछा जा सकता है कि छत्तीसगढ़ में अनुसूचित क्षेत्र में पंचायती राज व्यवस्था में क्या लागू है? पेसा लागू है। ठीक है, प्रावधान छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम 1993 की धारा एक सौ उनतीस, ये एक लाख परसेंट श्योर है, ये पूछेगा कि कौन सी धारा में, कौन सी धारा में है? एक सौ उनतीस, और उसके उपखंड क्या है? क, ख, ग, घ, अंगा और च। ठीक है, तो छह धारा है, एक दो तीन चार पांच छह, छह धारा, छह उपखंड है। धारा एक सौ उनतीस है और उसके उपखंड कितने हैं? छह हैं। चलिए आगे देखते हैं। ये तो बेसिक सी जानकारी है, इसमें कुछ उतना रॉकेट साइंस है नहीं। धारा एक सौ उनतीस के क में क्या है? परिभाषा है। अधिकतर पहला अनुच्छेद ही क्या होता है? परिभाषा होता है, उसके बाद उसकी कार्यप्रणाली चालू होती है। ठीक है, तो अधिकांशतः पहला क्या होता है? परिभाषा होती है। ठीक है, तो अनुच्छेद, सॉरी, धारा एक सौ उनतीस कौन, क्या? धारा एक सौ उनतीस का परिभाषा, ग्राम सभा से अभिप्राय ग्राम स्तर पर पंचायत क्षेत्र से संबंधित निर्वाचक नामावली में सम्मिलित व्यक्तियों का समूह। सेम वही परिभाषा है कि ग्राम पंचायत की जो वोटिंग लिस्ट है उसमें जिनका नाम है वो सभी व्यक्ति ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। शुरू से यही पढ़ते आ रहे हैं। ठीक है, अनुसूचित क्षेत्र में क्या होता है? अनुसूचित क्षेत्र में जनसंख्या की डेंसिटी बहुत कम होती है, है ना। दो चार घर यहां है, फिर जंगल, फिर दो चार घर वहां है, फिर जंगल। तो ऐसे में क्या होता है, अनुसूचित क्षेत्र के आवासों का या गांव का छोटा समूह भी होता है, है ना। पर उनका नाम, उनका नाम वोटिंग लिस्ट में होना जरूरी है। जिसका नाम वोटिंग लिस्ट में नहीं है वो ग्राम सभा का सदस्य नहीं होगा। ठीक है, धारा एक सौ उनतीस ख, ग्राम तथा ग्राम सभा का गठन। ठीक है, ग्राम सभा, ग्राम सभा का गठन, है ना। यहां ग्राम सभा की परिभाषा दी गई है, तो ग्राम सभा की परिभाषा में पंचायत क्षेत्र का, है ना, जो क्या है, वोटर लिस्ट है, उसमें जिसका नाम आएगा वही ग्राम सभा का सदस्य होगा। अब ख में देखते हैं, ख में क्या है, गठन है, है ना। धारा एक सौ उनतीस ख, ग्राम तथा ग्राम सभा का गठन। अधिसूचना कौन जारी करता है? राज्यपाल। हमेशा याद रखना, ग्राम पंचायत, ग्राम सभा के संबंध में अधिसूचना कौन जारी करेगा? राज्यपाल, है ना।
एक ग्राम में एक से अधिक ग्राम सभा का भी गठन करने का प्रावधान है। ये जो लाइन है ये केवल अनुसूचित क्षेत्र में शामिल होता है ना। सामान्य क्षेत्र में एक गांव में एक ही ग्राम सभा रहेगी दोस्तों। सामान्य क्षेत्र में एक गांव में एक ही ग्राम सभा रहेगी, लेकिन अनुसूचित क्षेत्र में एक गांव में एक से अधिक ग्राम सभा हो सकती है। इसको अपन ऐसे समझते हैं, ठीक है। सामान्य क्षेत्र में एक ग्राम पंचायत के अंदर, सामान्य क्षेत्र में एक ग्राम पंचायत, यहां ग्राम पंचायत बोल रहा हूं मैं, एक ग्राम पंचायत के अंदर एक से अधिक ग्राम सभा हो सकती है, ठीक है। लेकिन सामान्य क्षेत्र में एक गांव में, किसमें, एक गांव में एक ही ग्राम सभा हो सकती है, ठीक है। लेकिन अनुसूचित क्षेत्र में एक गांव में एक से अधिक ग्राम सभा हो सकती है, क्योंकि अनुसूचित क्षेत्र में डेंसिटी बहुत कम होती है, है ना, जनसंख्या का घनत्व तो बहुत कम होता है। तो क्या होता है, जंगल में चार घर यहां पे हैं तो इन लोग एक ग्राम सभा बना लिए, जंगल में चार घर वहां है तो उन लोग एक ग्राम सभा बना लिए, लेकिन गांव एक है, ग्राम सभा एक से अधिक हो सकती है। कहां? केवल अनुसूचित क्षेत्र में। ऐसे ग्राम सभा के अंतर्गत ग्राम सभा क्षेत्र में आवास या आवासों का समूह अथवा छोटा गांव या छोटे गांव का समूह होगा। यही चीज मैं बताया। मान लो मान लो कि एक गांव है जंगल में, ठीक है, काफी बड़ा जंगल है, उसमें गांव है, गांव के अंदर कुछ घर यहां पे है, कुछ घर वहां पे है, तो ये क्या हो जाएगा, ये ग्राम सभा बन सकती है। एक गांव में एक से अधिक ग्राम सभा बन सकती है। ग्राम सभा कैसे रहेगा? छोटा आवास रहेगा, आवासों का समूह हो सकता है, छोटे गांव रहेंगे, गांव के समूह हो सकते हैं, है ना। अब देखते हैं दोस्तों गणपूर्ति। गणपूर्ति मतलब कोरम। आपको पता है कि सामान्य क्षेत्र में, सामान्य क्षेत्र में ग्राम सभा के लिए कोरम कितना होता है? एक बटे दस, और उस एक बटे दस में एक बटे तीन महिला होना आवश्यक है। यह कहां है? सामान्य क्षेत्र में। अनुसूचित क्षेत्र में प्रावधान थोड़ा अलग है। अनुसूचित क्षेत्र की ग्राम सभा में कोरम गणपूर्ति कितनी होती है? कुल सदस्य संख्या का एक बटे तीन, कुल सदस्य संख्या का एक बटे तीन, और उसमें भी उस एक बटे तीन में एक बटे तीन महिला होना आवश्यक है। हमेशा महिला के लिए बोलता ही है दोस्तों, सभी पंचायत में ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत, जिला पंचायत, उसके बाद ग्राम सभा, सभी जगह महिलाओं का आरक्षण एक ही है और वो है एक बटे तीन, ठीक है। तो सामान्य क्षेत्र में ग्राम सभा में कोरम कितना है? एक बटे दस, जिसमें से एक बटे तीन क्या होनी चाहिए? महिला होनी चाहिए। अनुसूचित क्षेत्र में कोरम कितना है दोस्तों? कुल सदस्य संख्या का एक बटे तीन, उसमें भी एक बटे तीन और क्या होनी चाहिए? महिला होनी चाहिए। ठीक है, तो ये हो गया कोरम, कोरम हो गया। अब जो सबसे मेन बात आती है, है ना, टर्निंग पॉइंट, हरभजन सिंह की दूसरी बॉल, ठीक है, अध्यक्षता। ठीक है, सामान्य क्षेत्र में ग्राम सभा की अध्यक्षता कौन करेगा दोस्तों? सरपंच। सरपंच नहीं रहेगा तो कौन करेगा दोस्तों? उप सरपंच। उप सरपंच भी नहीं रहेगा तो कौन करेगा दोस्तों? ग्राम सभा के सदस्य अपने में से किसी को चुन लेंगे, नॉर्मल सी बात है। लेकिन अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम सभा की अध्यक्षता कोई भी राजनीतिक पदाधिकारी नहीं करेगा, कोई भी पंचायत का पदाधिकारी नहीं करेगा। पंचायत में कौन कौन आता है? सरपंच, उप सरपंच और पंच, ये तीनों अध्यक्षता नहीं करेंगे। ग्राम सभा का कोई सदस्य अध्यक्षता करेगा। अब देखो कितनी जबरदस्त बात कही गई है, अनुसूचित क्षेत्र में कोई नेतागिरी नहीं ना, कोई नेतागिरी नहीं। आप चुनाव जीत के सरपंच बने हो, बहुत बढ़िया बात है, आप अपने ग्राम पंचायत में अपनी सरपंचगिरी करो, आप हमारे ग्राम सभा में नहीं कर सकते। तो ग्राम सभा की अध्यक्षता कौन करता है? ग्राम सभा की अध्यक्षता ग्राम सभा के सदस्यों से ही चुने जाते हैं, जो अनुसूचित जाति वर्ग से ही होगा। किंतु कोई भी पंचायत पदाधिकारी, सरपंच, उपसरपंच, पंच अध्यक्षता नहीं करेगा। और अगर अनुसूचित क्षेत्र है तो अनुसूचित जाति का ही आदमी अध्यक्ष बनेगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि देखो दोस्तों, जंगल में जो लोग रहते हैं ना, उनकी एक विशिष्ट संस्कृति होती है, उनकी एक विशिष्ट परंपरा होती है, उनकी एक विशिष्ट मान्यता होती है, उनकी एक विशिष्ट जीवन शैली होती है। अगर बाहर के आदमी इन पे इंटरफेयर करेंगे ना, तो वो परंपरा, मान्यता, जीवन शैली दूषित हो जाएगी, बिगड़ जाएगी। इसीलिए उनको पूरी छूट दी गई है कि आप अपने रीति रिवाज, रिचुअल को पूरा फॉलो करो और मेंटेन करके रखे रहो। इसीलिए कोई बाहरी आदमी अध्यक्षता नहीं करेगा, वो ग्राम सभा का सदस्य ही अध्यक्षता करेगा, जो गांव के वोटिंग लिस्ट में जिसका नाम है पंचायत के वोटिंग लिस्ट में। तो ये बात एकदम दिमाग में है ना ठोक लो कि अनुसूचित क्षेत्र में जहां धारा एक सौ उनतीस की बात हुई, वहां ग्राम सभा का अध्यक्षता कोई भी पंचायत का पदाधिकारी, जो सरपंच, उप सरपंच, पंच है, वो नहीं करेगा। तो कौन करेगा? गांव के जो ग्राम सभा है उसी में से आदमी चुने जाएगा, जो अनुसूचित जाति का ही होगा और वो अध्यक्षता करेगा। चलिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे क्वेश्चन आना ही है, है ना, बहुत श्योर है कि इससे क्वेश्चन आना है।
ठीक है। दूसरा, ग्राम सभा का सदस्य जो वहां पे उपस्थित है, अगर कोई ऐसा आदमी नहीं मिल रहा है, है ना, चुना हुआ भी, तो कोई जो ग्राम सभा का सदस्य है वो अध्यक्षता करेगा। ठीक है। उसके बाद एक सदस्य जो ग्राम पंचायत का सदस्य ना हो, फिर से वही बात घुमा के बोल दिया, है ना, ग्राम सभा का सदस्य करेगा ना कि ग्राम पंचायत का सदस्य। ठीक है, तो अध्यक्षता कौन करेगा? ग्राम सभा का व्यक्ति ही करेगा, सरपंच, उप सरपंच और पंच नहीं करेगा अनुसूचित क्षेत्रों में। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, धारा एक सौ उनतीस ग, ग्राम सभा की शक्तियां और कृत्य, है ना। अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम सभा को क्या-क्या शक्तियां और कृत्य प्राप्त हैं। ठीक है, आपको पता है दोस्तों, स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन, ठीक है, स्थानीय स्वशासन मतलब जनता का खुद के द्वारा अपने लिए शासन करना, स्वशासन मतलब स्वयं का स्वयं के लिए शासन करना, सामान्य अपन वर्ड में अगर बोला जाए तो। तो भैया आपकी पंचायती राज व्यवस्था है क्या? स्वशासन की इकाई है ना? बिल्कुल स्वशासन की इकाई है। तो ये जो स्वशासन की इकाई है, इसका जो आधार है, बुनियाद है, वो क्या है? पंचायती राज व्यवस्था का ग्राम सभा उसका आधार है, बुनियाद है, विधायिका है। तो उसको क्या-क्या शक्ति दी गई है? तो इनको, इनको वही शक्ति दी जाएगी जो इनके मतलब सामान्य जीवन यापन को चलाने के लिए जरूरी है और इनके क्षेत्र में इनके द्वारा विकास करने के लिए जरूरी है। ठीक है, जैसे पहला देखते हैं, व्यक्तियों की परंपराओं तथा रूढ़ियों को सुरक्षित तथा संरक्षित रखना। ठीक है, इसमें यह कहा गया है कि भैया आप अपने क्षेत्र के, है ना, आप अपने क्षेत्र के जो नियम हैं, जो रूढ़िवादी कानून है, जो परंपरा है, उसको आप बना के रखिए, उसके अनुसार ही आप काम करिए। ठीक है, उसके बाद उनकी संस्कृति, पहचान एवं सामुदायिक साधनों को सुरक्षित तथा संरक्षित रखना। तो जो अनुसूचित क्षेत्र की संस्कृति है उनको भी बचाना। ठीक है, विवादों के निराकरण के रूढ़िगत, विवादों के निराकरण के रूढ़िगत ढंग को सुरक्षित रखना, मतलब इन लोग पुराने समय से जिस नियम कानून के द्वारा न्याय करते आए हैं, इन लोग उसी नियम कानून के द्वारा न्याय करेंगे। ठीक है, अब मान लो अनुसूचित क्षेत्र में पैसे के द्वारा फाइन लगाने का प्रावधान नहीं है, ठीक है। अनुसूचित क्षेत्र में, है ना, चालान वलान काटने का, पैसे के द्वारा फाइन लगाने का प्रावधान नहीं है, बल्कि क्या प्रावधान है दोस्तों? प्रावधान है दांड देने का। दांड मतलब कुछ भी दंड देने का। अगर मान लो किसी एक आदमी की गाय किसी दूसरे आदमी के खेत में या बाड़ी में घुस के पूरा नुकसान कर दी, तो जिसका नुकसान हुआ है उसको क्या देना चाहिए? उसको मिलना चाहिए कुछ मुआवजा। तो मुआवजा कौन देगा? जिसकी गाय नुकसान करी है। तो अब मुआवजे के बल पे क्या बोल दिया जाएगा कि भाई आप इतना काठा चावल इसको दे दो, या फिर आप इतना मऊहा मऊहा है, है ना, आप दो किलो मऊहा इसको दे दो जिससे इसके नुकसान की भरपाई हो। मतलब बताने का औचित्य यह है कि जो परंपरागत ढंग से उन लोग अपना जीवन चलाते आए हैं, उसी परंपरा को बचा के रखना और उसी के अनुसार काम में रखना। ग्राम क्षेत्र के प्राकृतिक स्रोतों का प्रबंध करना, मतलब गांव में जो प्राकृतिक नदी नाल, नदी नाले पर्वत पठार हैं, उनका क्या करना है? उनका मैनेजमेंट करना है। ग्राम के बाजारों तथा मेलों का, जिसमें पशु मेला भी सम्मिलित है, का क्या करना? प्रबंध करना। मतलब अगर गांव में बाजार लगता है, है ना, आपको पता होगा अगर आप देखे होगे गांवों में, तो हर गांव में सप्ताह के एक दिन बाजार होता है। कई जगह मंगल बाजार रहता है, कई जगह शनिचर बाजार रहता है। और फिर जिस गांव में बाजार रहता है तो पूरे आसपास के गांव के लोग उस दिन वहीं खरीदारी करने आते हैं। तो अगर ऐसे बाजार लगेंगे तो उसका क्या करना है? मैनेजमेंट करना है। जो सामान बेचने आए हैं उन लोग को क्या करना है? जगह देना है बेचने के लिए, है ना, प्रॉपर व्यवस्था देखनी है कि बाजार अच्छे से लगे, ठीक है। स्थानीय योजनाओं व जनजाति उपयोजनाओं के स्रोतों और व्ययों पर नियंत्रण रखना, मतलब जो योजना इनके विकास में चल रही है उसका मॉनिटरिंग करना और उस पर जो खर्चा हो रहा है उसको देखना। ऐसे कृत्य जिसे सरकार सरकार तत्सम प्रवृत्ति विधि के अधीन उसे प्रदान करे। अंत में हर जगह यही बोलेगा कि भैया वो सभी काम करना जो सरकार उनको करने को बोले। तो अगर आप ग्राम सभा के काम देखोगे दोस्तों, है ना, तो इनमें बेसिकली एक ही चीज बोला जा रहा है कि इन लोग अपने पुराने परंपरा, रूढ़ी रूढ़िगत परंपरा, है ना, अपनी संस्कृति, अपने धर्म, अपनी जाति, सबको क्या करे, सुरक्षित रखे और उसको आगे बढ़ाए, यही काम करना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये तो हो गए ग्राम सभा की शक्तियां और कृत्य। अब देखते हैं ग्राम पंचायत, है ना, ये अपन पढ़ रहे हैं किसका, अनुसूचित क्षेत्र का, तो सभी चीज एक साथ है। धारा एक सौ उनतीस घ में क्या है, ग्राम पंचायत के कृत्य, ठीक है। अगर आप पंचायती राज व्यवस्था का हायरार्की देखोगे तो सबसे पहले आएगा नीचे ग्राम सभा, ठीक है, फिर ग्राम पंचायत, फिर जनपद पंचायत, ठीक है, फिर जिला पंचायत, है ना। तो ग्राम सभा के बाद अब क्या पढ़ेंगे? अब पढ़ेंगे ग्राम पंचायत, है ना। तो अनु धारा एक सौ उनतीस घ में क्या दिया है? ग्राम पंचायत के कृत्य दिया है। ग्राम पंचायत क्या करेगा? ग्राम के बाजारों तथा मेलों का, जिसमें पशु मेला सम्मिलित है, का प्रबंध करना। जाहिर सी बात है जो ग्राम सभा का काम है उसमें तो ये करेगा ही। स्थानीय योजनाओं और जनजाति उपयोजनाओं के स्रोतों और व्ययों पर नियंत्रण रखना, ऐसे कृत्य करना जो राज्य सरकार करने को बोले, इसमें तो कोई काम ही नहीं है। वही काम है जो ग्राम, आपके जो ग्राम सभा के काम है वही काम इसको करने हैं, ठीक है। अब देखते हैं धारा एक सौ उनतीस ड, स्थानों का आरक्षण, मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट। स्थानों का आरक्षण, इससे एक क्वेश्चन पक्का है, ठीक है। अनुसूचित क्षेत्र में स्थानों का आरक्षण कैसा रहेगा? अनुसूचित क्षेत्र में इंसानों का स्थानों का आरक्षण कैसा रहेगा, यह देखना है, ठीक है। अनुसूचित क्षेत्र में स्थानों का आरक्षण, है ना। किसी भी दशा में अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए आरक्षण आधे से कम नहीं होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको टिक कर लीजिए, ठीक है। आईएमपी, कितना परसेंट आरक्षण जी? पचास परसेंट। कितना परसेंट? पचास। किसी भी दशा में अनुसूचित जनजाति वर्ग एसटी का आरक्षण आधे से कम नहीं होगा। आधे से कम मतलब पचास परसेंट इनका आरक्षण रहेगा पंचायती राज व्यवस्था में। किसका? एसटी का, अनुसूचित जनजाति वर्ग का, ठीक है। जो भी स्थान है, कहां? पंचायती राज व्यवस्था में जो भी स्थान है उसमें आधे से अधिक स्थान अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए आरक्षित रहेंगे, है ना, ठीक है। मिनिमम आधा फिफ्टी परसेंट आरक्षण रहेगा ही रहेगा, ठीक है। अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम पंचायत के सरपंच पद का पद पर अनुसूचित जनजाति के लिए ही आरक्षित रहेगा, ठीक है। देखिए, अगर मान लो कहीं पे कहीं पे ग्राम पंचायत में दस दस वार्ड है, दस वार्ड है जिसमें से दस पंच जीत के आएंगे, है ना, अनुसूचित जनजाति क्षेत्र में, तो वो दस में से पांच पंच कौन सी जाति के रहेंगे? अनुसूचित जनजाति के। क्यों? क्योंकि किसी भी दशा में आरक्षण पचास प्रतिशत से कम नहीं होगा। अब अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम पंचायत में जो सरपंच का पद है वो किसके लिए आरक्षित रहेगा? अनुसूचित जनजाति के लिए, है ना। जनपद पंचायत के अध्यक्ष का पद है वो किसके लिए आरक्षित रहेगा? अनुसूचित जनजाति के लिए। जिला पंचायत के अध्यक्ष का पद है वो किसके लिए आरक्षित रहेगा? अनुसूचित जनजाति के लिए। तो यहां देख रहे हो दोस्तों, अगर वार्ड में पंच या जनपद और जिला पंचायत में सदस्य की बात करें तो सदस्यों का आरक्षण 50 प्रतिशत रहेगा। और ऊपर से अगर अनुसूचित क्षेत्र का ग्राम पंचायत है, जनपद पंचायत है या जिला पंचायत है, तीनों में अध्यक्ष और सरपंच का पद भी केवल और केवल किसके लिए आरक्षित रहेगा? अनुसूचित जनजाति के लिए। ठीक है, समझ में आया ये? जैसे ठीक है, अनुसूचित क्षेत्र में, अनुसूचित क्षेत्र में, ठीक है, अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम पंचायत में, ग्राम पंचायत में क्या होता है? सरपंच, उसके बाद उप सरपंच और उसके बाद पंच। ठीक है, ये पंच अपने ही में से एक को उप सरपंच सुन लेते हैं। ठीक है, तो ये अध्यक्ष का पद क्या रहेगा? आरक्षित रहेगा। क्या रहेगा? आरक्षित। और ये पंच में कितना परसेंट आरक्षण रहेगा सीट में? पचास परसेंट। ठीक है, वैसे ही कहां? जनपद पंचायत में, जनपद पंचायत, ये कहां की बात हो रही है? अनुसूचित क्षेत्र की। जनपद पंचायत में क्या क्या होता है जी? अध्यक्ष, उसके बाद उपाध्यक्ष और उसके बाद क्या होता है? सदस्य। तो ये सदस्य में कितना परसेंट आरक्षण रहेगा? आधे से अधिक इच्छा स्थान। और क्या आरक्षित रहेगा? एसटी के लिए अध्यक्ष का पद। सेम ऐसे ही किसमें होगा? जिला पंचायत में। ठीक है, सदस्य में कितना? पचास प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा। और अध्यक्ष पद किसके लिए रिजर्व रहेगा? है ना, यह जिला पंचायत।
ठीक है, अध्यक्ष पद किसके लिए रिजर्व रहेगा? एसटी कैटेगरी के लिए। क्यों? क्योंकि वो एसटी कैटेगरी क्षेत्र में जनपद पंचायत, जिला पंचायत और ग्राम पंचायत है। तो अनुसूचित क्षेत्र जहां घोषित है वहां ग्राम पंचायत के क्या, आपके ग्राम पंचायत के सरपंच का पद, जनपद पंचायत में अध्यक्ष का पद और जिला पंचायत में उपा अध्यक्ष का पद क्या रहेगा? आरक्षित रहेगा। किसके लिए? एसटी कैटेगरी के लिए। और सदस्यों में आरक्षण रहेगा पचास प्रतिशत से कम नहीं होगा। अब देखते हैं, किंतु अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम पंचायतों को जिनमें अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या नहीं है, पंचों और सरपंचों का पद अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित नहीं होंगे। अगर इनकी जनसंख्या नहीं है, मान लो मान लो एक बहुत बड़ा क्षेत्र है, कहां, जैसे एक बहुत बड़ा आपका क्षेत्र है अनुसूचित क्षेत्र है ना, अनुसूचित क्षेत्र में सपोज that आपका गरियाबंद भी है, है ना, अनुसूचित क्षेत्र में अब देखते हैं कि जहां का पंचायत है, क्षेत्र तो अनुसूचित घोषित किया गया है, वो पूरे एरिया को अनुसूचित घोषित कर दिया गया है मान लो, पर जो पंचायत है वहां एक भी अनुसूचित जनजाति नहीं रह रही है उस एरिया में, उस एरिया में एक भी अनुसूचित जनजाति नहीं रह रही है, घोषित कर दी है लेकिन नहीं रह रही है। तो अगर जनजाति नहीं रहेगी तो पंचों और सरपंचों का पद अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित नहीं होगा। भैया जहां पे जनसंख्या है वहीं आरक्षण मिलेगा, अब जनसंख्या है ही नहीं वहां पे तो आरक्षण किसको दोगे? आरक्षण दे दोगे तो वो जाति का तो आदमी वहां रहता ही नहीं है, तो चुनाव कौन लड़ेगा फिर? ठीक है, तो इसीलिए आरक्षण किसके हिसाब से दिया जाता है? जनसंख्या के हिसाब से दिया जाता है। ठीक है, जिसकी जितनी जनसंख्या उसका उतना आरक्षण। ठीक है, आपका इसी तर्ज पे आरक्षण का काम होता है। अब मान लो अनुसूचित क्षेत्र है रायपुर, है ना, और रायपुर में रायपुर में आपका मान लो सरस्वती नगर एक ऐसा जगह है, मान लो पूरा रायपुर जिला अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर दिए है, जहां पे सब जगह अनुसूचित जनजाति के लोग रह रहे हैं। अब सरस्वती नगर में एक ऐसा पंचायत है जहां एक भी अनुसूचित जनजाति का आदमी नहीं रह रहा है। नहीं रह रहा है कैसे पता चलेगा? क्योंकि एक भी अनुसूचित जनजाति के आदमी का नाम वोटिंग लिस्ट में है ही नहीं, तो वहां अनुसूचित जनजाति है ही नहीं, तो वहां पे पंच और सरपंच पद का आरक्षण नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि वहां पे जनजाति है ही नहीं, अगर आरक्षण दे दोगे तो लड़ेगा कौन? ठीक है, तो वही किंतु अनुसूचित क्षेत्र के ग्राम पंचायतों को जिनमें अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या नहीं है, वहां पंचों और सरपंचों का पद अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित नहीं होगा।
ठीक है, राज्य सरकार ऐसी अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों को नाम निर्दिष्ट कर सकेगी जिनका अनुसूचित क्षेत्र के मध्यवर्ती स्तर पंचायत में, जिला स्तर पंचायत में कोई प्रतिनिधि नहीं है, परंतु ऐसा नाम निर्देशन उस पंचायत के निर्वाचित किए जाने वाले कुल सदस्यों के एक बटे तीन से, एक बटे दस है जी, एक बटे दस से, ये एक बटे तीन लिखा गया है, ये है एक बटे दस, यहां लिखा है ना दसमांश, दसवां हिस्सा, ठीक है, से अधिक नहीं होगा। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी लाइन है। क्या बोल रहा है? सरकार ऐसी अनुसूचित जनजाति के लोगों का नाम, सरकार ऐसी अनुसूचित जनजाति के लोगों का नाम, सरकार ऐसी अनुसूचित जनजाति के लोगों को मनोनीत कर सकती है। कहां? जनपद पंचायत, जनपद पंचायत और जिला पंचायत में, जनपद पंचायत और जिला पंचायत। बहुत प्यार से समझिएगा दोस्तों, बात हो रही है जनपद पंचायत और जिला पंचायत। अगर जनपद पंचायत और जिला पंचायत में किसी अनुसूचित जनजाति के कोई भी व्यक्ति नहीं है, कोई एक अनुसूचित जनजाति का कोई भी व्यक्ति नहीं है, तो उस अनुसूचित जनजाति के किसी व्यक्ति को कहां मनोनीत कर सकती है? जनपद पंचायत और जिला पंचायत में। और यह मनोनयन अधिकतम कितना हो सकता है? कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस, इससे ज्यादा नहीं होगा। अब मान लो अनुसूचित क्षेत्र का जनपद पंचायत है, अनुसूचित क्षेत्र का जनपद पंचायत है, यहां गोंड जनजाति का एक भी सदस्य जीत के चुनाव नहीं आ पाया है ना, जनपद पंचायत में गोंड जनजाति का एक भी सदस्य चुनाव नहीं जीत के आया, तो गोंड जनजाति के सदस्य को कहां मनोनीत किया जा सकता है? जनपद पंचायत में। सेम यही चीज मान लो जिला पंचायत है, जिला पंचायत है और जिला पंचायत में अनुसूचित जाति कमार जाति का एक भी सदस्य जीत के नहीं आ पाया, कमार जाति का एक भी सदस्य जिला पंचायत में नहीं है, तो कमार जाति के आदमी को भी हम कहां बैठा सकते हैं? जिला पंचायत में। पर ऐसे जितने भी मनोनीत सदस्य हैं, ऐसे जितने भी मनोनीत सदस्य हैं उनकी अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? एक बटे दस। अगर मान लो, अगर मान लो बीस लोग हैं जनपद पंचायत में, बीस लोग, और इसमें गोंड जनजाति का एक भी आदमी नहीं है, कमार जनजाति का एक भी आदमी नहीं है, तो हम अधिकतम कितने लोगों को लेके आ सकते हैं? एक बटे दस, मतलब दो लोगों को मनोनीत कर सकते हैं। ठीक है, तो वही चीज बोल रहा है दोस्तों, क्या अनुसूचित क्षेत्र पंचायत में, सॉरी, राज्य सरकार ऐसी अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों को, अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों को नाम निर्दिष्ट मतलब मनोनीत, मतलब मनोनीत, ठीक है, कर सकेगी जिनका, है ना, अनुसूचित क्षेत्रों के मध्य स्तर पंचायत, मध्य मतलब जनपद पंचायत और जिला पंचायत में कोई प्रतिनिधि नहीं है, मतलब कोई एक जनजाति है जिसका एक भी प्रतिनिधि नहीं जीत के आ पाया है, तो ऐसे प्रतिनिधि को क्या कर सकते हैं? मनोनीत कर सकते हैं उस पंचायत में। ठीक है, और यह संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? एक बटे दस, है ना। चलिए ये हो गया। उसके बाद अनुसूचित क्षेत्रों में, अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत में अन्य पिछड़े वर्गों के व्यक्ति के लिए ऐसी संख्या में स्थान आरक्षित किए जाएंगे जो अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों यदि कोई हो के लिए आरक्षित स्थानों के साथ मिलकर उस पंचायत के समस्त स्थानों के तीन बटे चार स्थानों से अधिक ना हो। ठीक है, तीन बटे चार स्थानों से अधिक ना हो, है ना। अनुसूचित क्षेत्र के पंचायत में बात कर रहे हैं, पंचायत में अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के आरक्षण की बात कर रहे हैं, के व्यक्तियों को ऐसी संख्या में आरक्षित किए जाएंगे जो अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजाति यदि कोई हो के लिए आरक्षित स्थानों के साथ मिलाकर उस पंचायत के समस्त स्थानों के कितने तीन बटे चार स्थानों से अधिक ना हो। चलिए इसको भी देख लेते हैं। अभी किसकी बात हो रही है दोस्तों? ओबीसी आरक्षण की। किसकी? ओबीसी आरक्षण की, है ना। अब मान लो बीस लोग हैं जनपद पंचायत में, बीस लोग हैं, ठीक है, इसका अधिकतम कितना आरक्षण हो सकता है? तीन बटे चार, चार एकम चार, चार पंचे बीस, पांच तिया पंद्रह। अधिकतम स्थान कितना हो सकता है आरक्षण? पंद्रह। क्या लिखा है देख लो, है ना। उस पंचायत के, उस पंचायत के समस्त स्थानों के तीन बटे चार से अधिक नहीं होंगे। तो बीस टोटल है मान लिए, बीस का तीन बटे चार कितना हो गया? पंद्रह मान लिए। अब इस पंद्रह में, इस पंद्रह में है ना आपके सात व्यक्ति, सात व्यक्ति मिल गए किसके? अनुसूचित जनजाति के, ठीक है, अनुसूचित जनजाति के, है ना, पांच व्यक्ति मिल गए किसके? अनुसूचित जाति के। किसके? अनुसूचित जाति के, ठीक है। बचे कितने? तीन व्यक्ति। पंद्रह में कितने? सात पांच बारह, बचे कितने? तीन व्यक्ति। तो तीन व्यक्ति कौन आएंगे? ओबीसी आएंगे। क्यों? क्योंकि ये संख्या, क्योंकि ये संख्या किसी भी हालत में तीन बटे से चार, तीन बटे चार से ज्यादा नहीं होगी। तो दोस्तों समझिए, है ना, यही बात कही गई है। देखिए इसका जो लैंग्वेज का टर्मोलॉजी है, जो बोलने का तरीका है, वही घुमावदार है, बात एकदम सिंपल है और इसी को एग्जाम में हमको समझना है। अनुसूचित क्षेत्र में पंचायतों में अन्य पिछड़ा वर्ग, है ना, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए आरक्षण है, ये तो समझ में आ गया। अब ओबीसी आरक्षण की बात कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ में के व्यक्तियों के लिए ऐसी संख्या में स्थान आरक्षित किए जाएंगे। बता रहे हैं कितना आरक्षण रहेगा। अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों यदि कोई हो के लिए आरक्षित स्थानों के साथ मिलकर, ये दोनों के आरक्षण के साथ, है ना, एसटी प्लस एससी आरक्षण के साथ अगर ओबीसी भी आरक्षण देना चाहते हो तो ये किसका, कुल का तीन बटे चार से अधिक नहीं होगा। हो के लिए आरक्षित स्थानों के साथ मिलकर बोल रहा है, मिलकर उस पंचायत के समस्त स्थान कुल के तीन बटे चार से अधिक नहीं होगा। और यही चीज अपन बोल रहे हैं दोस्तों, है ना। कुल संख्या थी बीस, है ना, तीन बटे चार पंद्रह। अब पंद्रह में सात आपको मिल गए, मान लो अनुसूचित जनजाति के, पांच मिल गए अनुसूचित जाति के, है ना, सात पांच बारह, अभी भी तीन सीट है, तो ये तीन सीट पे कौन आ जाएंगे? ओबीसी आ जाएंगे। ये समझने के लिए अगर ओबीसी आरक्षण देना है तो एसटी एससी को मिला के तीन बटे चार से अधिक नहीं होगा, ठीक है। चलिए ये हो गया आरक्षण, पूरा समझ में आ गया। आरक्षण रिवाइज कर लेते हैं दोस्तों। किसी भी दशा में, है ना, किसी भी दशा में अनुसूचित जनजाति वर्ग का आरक्षण आधे से कम नहीं होगा, ठीक है, ये तो नॉर्मल सी बात है। अनुसूचित क्षेत्र के ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत, जिला पंचायत, तीनों में सरपंच और अध्यक्ष का पद अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित रहेगा। किंतु ऐसा कोई, है ना, ग्राम पंचायत जिसमें ऐसा कोई ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत छोटे स्तर पे होता है, गांव में होता है। अब मान लो गांव में कोई अनुसूचित जनजाति का आदमी है ही नहीं, तो फिर वहां आरक्षण नहीं रहेगा। क्योंकि अगर आप आरक्षण दे दोगे कि अनुसूचित जाति का आदमी लड़े और उस गांव में तो अनुसूचित जाति का आदमी नहीं रहे, है ही नहीं, तो कौन चुनाव लड़ने आएगा भाई? कोई आ ही नहीं पाएगा। इसीलिए ग्राम पंचायत में बोल रहा है ना, इसीलिए ग्राम पंचायत में बोल रहा है, अगर अनुसूचित जाति का आदमी नहीं है तो ग्राम पंचायत बस में क्या होगा, कोई भी पंच और सरपंच का पद आरक्षित नहीं रहेगा दोस्तों। अब जनपद और जिला पंचायत में क्यों नहीं बोल रहे हैं? जनपद पंचायत एक बहुत बड़ा क्षेत्र होता है, उसके अंतर्गत बहुत से गांव आ जाते हैं, तो कोई ना कोई गांव में तो अनुसूचित जाति का आदमी होगा जिसको आरक्षण देंगे, तो इसीलिए जनपद और जिला की बात नहीं की गई है, यहां केवल ग्राम पंचायत की बात की गई है। आगे देखते हैं दोस्तों, ठीक है, अगर मान लो जनपद और जिला पंचायत में कोई जनजाति का आदमी चुनाव जीत के नहीं पहुंच पाया, हार गया वो चुनाव, चुनाव जीत के नहीं पहुंच पाया है और किसी जाति का कोई प्रतिनिधि नहीं है, तो अपन क्या कर सकते हैं, उसको मनोनीत कर सकते हैं। कहां? जनपद और जिला पंचायत में। भाई कोई जरूरी थोड़ी ना है कि कोई गोंड आदमी चुनाव में खड़ा है और वो चुनाव जीत के चले जाए। मान लो जनपद पंचायत में एक भी गोंड जनजाति का प्रतिनिधि नहीं है, तो भैया ऐसे कैसे चलेगा? अपने को तो रखना है ना, तो अपन क्या करेंगे, फिर उसको मनोनीत कर देंगे, डायरेक्ट बिना चुनाव जीते उसको जनपद पंचायत भेज देंगे। लेकिन ऐसे कुल संख्या, मनोनीत करने वाली कुल संख्या, कुल संख्या का एक बटे से दस से अधिक नहीं होगी, दस प्रतिशत से अधिक नहीं होगी, ठीक है। अब ओबीसी का आरक्षण देखते हैं। ओबीसी का आरक्षण क्या रहेगा? एसटी एससी के साथ जुड़ के तीन बटे चार से अधिक नहीं होगा। चलिए धारा एक सौ उनतीस च, जनपद पंचायत एवं जिला पंचायत की शक्तियां, लघु जलाशयों की योजना बनाना, उन पर स्वामित्व तथा उनका प्रबंध करना, वही काम करेंगे। छोटे स्तर पर काम करेगा ग्राम पंचायत, बड़े स्तर पर कौन करेगा? जनपद और जिला। तो ये छोटे छोटे डैम बनाएंगे, स्टॉप डैम बनते ना, जहां गांव में मछली पकड़ने जाते हैं, अपन नहाने जाते हैं, नहर में ऐसे दीवार बना देंगे, स्टॉप डैम जी, छोटे जलाशय, लघु जलाशय बनाना, उन पर स्वामित्व और प्रबंध करना। समस्त सामाजिक सेक्टरों में उनको अंतरित संस्थाओं तथा कृत कार्यों पर नियंत्रण रखना, मतलब नीचे जो काम चल रहे हैं, जो योजना चल रही है उस पर नियंत्रण रखना। उसके बाद स्थानीय योजनाओं पर जिनमें जनजाति उपयोजना है उसको भी नियंत्रण रखना। राज्य सरकार द्वारा कोई काम दिया जाएगा तो वही करेगा। इसमें घुमा फिरा के एक ही बात बोलता है, जो योजना चल रही है उसका मॉनिटरिंग करो, जो प्राकृतिक स्रोत है उसका प्रबंध करो, बाजार मेले का प्रबंध करो, बस प्रबंध करो, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। राज्य विधानसभा इन क्षेत्र में ऐसा कोई भी कानून पारित नहीं कर सकती जो उनकी सामाजिक एवं धार्मिक आस्था, रूढ़िवादिता एवं परंपरा, सांस्कृतिक पहचान, समुदाय, संसाधनों आदि में बाधा उत्पन्न करे, है ना। अब मान लो अभी बस्तर का दशहरा चालू हो जाएगा जी, है ना, बस्तर का दशहरा चालू हो जाएगा, ठीक है, पचहत्तर दिन चलने वाला कार्यक्रम है, दुनिया का सबसे बड़ा वो है, वो त्योहार है, ठीक है, तो सावन से चालू हो जाएगा अभी मेरे ख्याल से, है ना, ठीक है। तो सरकार जनजाति क्षेत्र की जो संस्कृति है उसमें बाधा उत्पन्न करने वाला कोई भी कानून नहीं बनाएगी। अब बस्तर का दशहरा हो रहा है, है ना, बस्तर का दशहरा बहुत लाउड मनाते हैं उन लोग, बहुत लाउड, मतलब पूछो मत, ऐसा वैभव, ऐसी गरिमा उस पर्व की कि उसका बखान शब्दों में कर पाना मतलब एक अविस्मरणीय दृश्य होता है वहां। अब वहां पे हो रहा है, उनके कुछ क्या है, उनके कुछ पुराने नियम है, उनके कुछ पुरानी परंपरा है, जैसे बकरे की बलि दे देना, है ना, या सपोज that करतब दिखाना, बाना धरना, मतलब गाल को छेद के ऐसे वो जो लगाते, बाना बोलते जिसको देवी विसर्जन के समय। अब ये सब तो उन लोग करते हैं, ये समझाने के लिए मैं बता रहा हूं, सिर्फ समझाने के लिए ये सब करते हैं। अब सरकार ये नहीं बोल सकती कि आप बकरे की बलि मत दो, ये सही नहीं है। पेटा वाले, पशु कानून वाले नहीं बोल सकते, ऊपर से मानव अधिकार वाले ये नहीं बोल सकते कि आप जो अपने शरीर को छेद रहे हो, बाना ले रहे हो, ये नहीं लेना है, ये नहीं बोल सकते। क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि उनकी परंपरा, उनकी संस्कृति है, ये उनकी आस्था है। आप इसको, आप इसको नहीं कर सकते, मना नहीं कर सकते, इसके अगेंस्ट कानून नहीं बना सकते। तो भैया उनकी जो भी नेचुरल संस्कृति परंपरा है उन पे बाधा, रूढ़िवादिता बोल रहे जी। वैसे तो अगर आप टीचर भर्ती में रूढ़िवादिता पढ़ोगे ना तो ये निगेटिव शब्द हो जाता है कि जो पुराने कानून चले आ रहे हैं, जिनको लकीर का फकीर मान के रखे उनको मानना। लेकिन जब आप सामाजिक और सांस्कृतिक मुद्दे पे आओगे तो रूढ़िवादिता बहुत ही सकारात्मक रूप में ली जाती है, है ना। अब बस्तर दशहरा जमाने से मना रहे हैं और आज तक मना रहे हैं, ये क्या है? ये रूढ़िवादिता ही बोल सकते हैं इसको। क्यों? क्योंकि पहले से चलते आ रहे हैं इसीलिए चल रहे हैं, ये मैं समझाने के लिए बता रहा हूं। पर रूढ़िवादिता समाज के लिए, है ना, और संस्कृति के लिए, सॉरी संस्कृति के लिए बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। क्यों? क्योंकि हमारी संस्कृति की नेचुरलिटी, हमारी संस्कृति की ओरिजिनलिटी वो रूढ़िवादिता के कारण ही है। ठीक है, तो सरकार कोई भी ऐसा कानून नहीं बनाएगी कि उनके जो पुराने नियम कानून परंपरा संस्कृति है उस पर बाधा पहुंचाए। इन क्षेत्रों की ग्राम सभाओं को विवाद निपटाने के अपने परंपरागत तरीके के संरक्षण का अधिकार प्रदान किया गया है। अब देखिए, इन सब, अब आपको पता है बुनियादी इकाई क्या है जी, ग्राम सभा है। अब ग्राम सभा में, ग्राम सभा में दो लोग लड़ते, लड़के आए, है ना, दो लोग लड़के आए, एक आदमी ने दूसरे आदमी का सिर फोड़ दिया, ठीक है। अब लड़ते हुए आए तो ग्राम सभा फैसला की कि जो आदमी सिर फोड़ा है वो इस आदमी को चार काठा धान देगा, और जो सिर फोड़ा है वो सात दिन के लिए गांव के बाहर रहेगा, गांव के अंदर नहीं आएगा। ये उसको सजा दी, है ना। तो भैया उनको ये सजा देने का हक है। क्यों? क्योंकि वो अपनी रूढ़िगत परंपरा के अनुसार न्याय कर रहे हैं, वो एक नैसर्गिक न्याय कर रहे हैं जो जमाने से चली आ रही है। आप ये नहीं बोल सकते कि तुम किसी आदमी को गांव से कैसे बाहर कर सकते हो, ठीक है। तो कुल मिला के अनुसूचित क्षेत्र में ये इतनी कहानी इसलिए रची गई है ताकि वो अनुसूचित क्षेत्र एकदम ओरिजिनल रहे, वो जनजाति एकदम ओरिजिनल रहे, वो हमारी तरह पाश्चात्य संस्कृति में ना मिल जाए, वो हमारी तरह पाश्चात्य संस्कृति की ओर ना झुक जाए, वो अपने नेचुरल तरीके से रहे। इसीलिए ये पूरी कहानी रची गई है, पूरी कहानी कही गई है किसके? अनुसूचित क्षेत्रों का प्रावधान। पेशा कानून लागू है, पेशा कानून किसमें? पंचायती राज व्यवस्था में, ठीक है। तो ये हो गया आपका अनुसूचित क्षेत्र में पंचायती राज व्यवस्था। इससे दो से तीन क्वेश्चन, इतने डिस्कशन से दो से तीन क्वेश्चन डन है दोस्तों कि ये पूछेगा ही, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। होप सो आपको ये डिस्कशन समझ में आया होगा। आपको ये क्लास कैसी लग रही है, क्या रिस्पॉन्स है, आप कमेंट करके बताइए। आपके कोई डाउट है वो भी कमेंट करके बताइए। आपका फीडबैक हमें रोज बेहतर बनने में क्या करता है, सहयोग देता है। जैसे उन लोग बोलते हैं ना आपके कस्टमर केयर वाले, तो भैया फीडबैक प्रतिपुष्टि बहुत जरूरी है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़, धन्यवाद।